हरियाणा के रेवाड़ी में आंगनबाड़ी वर्कर्स ने विधायक लक्ष्मण दास का पुतला फूंक प्रदर्शन किया। आपको बता दें, रेवाड़ी के सुभाष पार्क में जहां आंगनबाड़ी वर्कर अपनी मांगों को लेकर लगभग 52 दिनों से सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। इनका आरोप है कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर अपनी मांगों को लेकर जब वह रेवाड़ी पहुंची, महिला एवं बाल विकास मंत्री कमलेश ढांडा से मिलने रेस्ट हाउस पहुंची तो वहां पहले से मौजूद कोसली के विधायक लक्ष्मण सिंह यादव ने मंत्री महोदय से पूरी बात तक नहीं करने दी, जिसके चलते गुस्साए आंगनबाड़ी वर्कर्स ने आज कोसली विधायक लक्ष्मण सिंह यादव का पुतला फूंक उनकी शव यात्रा निकाली और चेतावनी की जल्दी विधायक के खिलाफ पर्चे छपवाकर गांव-गांव चिपकाएंगे।
मैं तारा देवी, जिला रेवाड़ी की आंगनवाड़ी की प्रधान होने के नाते आपको बताना चाहती हूँ कि हमने 52 दिन होली अपने धरने पे बैठे। हमारे जो लोकल विधायक लक्ष्मण जी हैं, उनके पास हम अपनी हिमायत लेकर गए थे। प्रशासन से परमिशन लेकर हम अपनी बाल विकास मंत्री से मिलने गए थे। वहाँ हमें जाकर उन्होंने बजाय हमारी हिमायत करने के हमारी बात काटी। उससे हमारी बहनों में बहुत ज़्यादा रोष है, क्योंकि ये 52 दिन से धरने पे बैठी है। ये तो आप लोग भी देख लो, इतनी बारिश में ठंड में यहाँ बैठी है, तो उनके पास अपना कुछ लेकर गई थी तो उन्होंने बीच में टांग अड़ाई। उससे हमारी बहनों में बहुत ज़्यादा रोष है। जब तक वो अपनी बात की माफ़ी नहीं मांगेंगे, जब तक हमारी बहनों का गुस्सा शांत नहीं होगा।
पुतला फूंका, क्या कारण रहा शव यात्रा निकाली?
26 जनवरी को माननीय मंत्री महोदय हमारे यहाँ आई थी, श्रीमती कमलेश ढांडा, और हमने प्रशासन से ये अपील की थी कि हमको हमारी वो मंत्री है उनको हम ज्ञापन देना चाहेंगे। प्रशासन ने हमारी अपील को गंभीरता से लिया और कमलेश ढांडा से हमको टाइम दिलाया और कमलेश ढांडा ने कहा कि मैं आंगनबाड़ी डेलीगेट से बात करूंगी। तो हम ज्ञापन लेने के लिए गए रेस्ट हाउस के अंदर, तो हमने अपना ज्ञापन सबमिट किया और हमारी बातचीत उनके साथ चल रही थी और बड़ी शालीनता के साथ मंत्री महोदय हमसे बातचीत कर रही थी एक एक मांग के ऊपर। तो मंत्री महोदय ने कहा कि आपका प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री से मिला था 29/12 को, और आप लोग सहमत थे? मैंने कहा नहीं, वो प्रतिनिधिमंडल में हम नहीं थे। तो लक्ष्मण सिंह उठे और तेज आवाज़ में कहा कि इनका ये प्रतिनिधिमंडल था और ये मैडम होली इनसे बात। मैंने बड़े बहुत ही अपील ढंग से कहा कि आप लोकल विधायक हो, आपसे तो हमारी बातचीत यहाँ होती रहती है, आज तो आप मंत्री महोदय से मिलने के लिए आए हैं, आप हमारी बात इनसे होने दो। परंतु वो इस बात को भी नहीं माने और वो कुछ कुछ ऐसे ही रहे। तो मंत्री महोदय से फिर हमने कहा कि आप हमको चंडीगढ़ बुला लो, बोलो ठीक है, और मुख्यमंत्री को मैं आपका ज्ञापन दे दूंगी। हमें ये उम्मीद थी कि मंत्री महोदय जी शालीनता के साथ हमारी खड़ी होकर एक एक बात के ऊपर चर्चा कर रही है। हमने कहा कि आपने 1 लाख रुपया और 50,000 रुपया वर्कर हेल्पर को रिटायरमेंट पर देने का योजना बनाई है, ये बहुत कम है। आप बंगाल में, पश्चिम बंगाल में 3 लाख रुपया है, तो 1 लाख 65 साल की नौकरी के बाद 1 लाख रुपए का क्या औचित्य रहेगा जो 65 साल आपकी नौकरी करेगा महकमे की, तो आप इसको डबल कर दो। तो वो कन्विंस ही लग रही थी बातचीत के दौरान। और 50,000 रुपया है उसको 1 लाख कर दो या दोनों का आप इकट्ठा कर दो। एक्सीडेंट क्लेम में आपने 2 लाख किया है मैडम, तो आप 2 लाख के बजाय आप इसको ज़्यादा कर दो। 2 लाख का कोई औचित्य नहीं है, हर रोज़ कोई एक्सीडेंट से मरता भी नहीं है।
कारण इनका बताओ, इनका चर्चा क्यों, विधायक का पुतला क्यों फूक रहे, वो बातचीत वाले थे।
तो फिर इन्होंने क्या हुआ, इन्होंने उस बात को आगे बढ़ने नहीं दिया विधायक महोदय ने। और हमने जो उनसे अपील की कि आप बात हम इनसे कर रहे हैं, आप इनसे करने के लिए आए हैं, आपसे बात होती रहती है, वो इस बात।
ਹਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। Facebook ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Ajit ਦਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ Daily Ajit, ਤੇ ਹਾਂ, ਨਾਲ ਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪੇਜ ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਬਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਸਾਡਾ Facebook page Ajit Samachar Hindi. YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਡੀਓ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ Ajit ਦਾ official YouTube channel Ajit web TV. ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ Ajit ਹੁਣ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Daily Ajit ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਬਲੂ ਟਿਕ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਚੈਨਲ Daily Ajit. ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, Ajit ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ Apple TV ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ Ajit ਅਖਬਾਰ ਦਾ ਡਿਜੀਟਲ ਐਡੀਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਲਈ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ Ajit ਈ-ਪੇਪਰ ਐਪ। ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਚੈਨਲ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼, punjab ਦੀ ਆਵਾਜ਼ Ajit.